काफी लोग कन्फ्यूज आ है कि सिग्नल एप पे उनने कैसे स्विच करना है और क्यों करना है वो चीज आज गारे के डिसक्स करेंगे और कैसे शॉट तरीके से आपको बताऊंगा कि कैसे आपको सिग्नल अपको अपने आन्टरुइड डिवाइस में जो है इंस्टॉल करना ह तो वीडियो में बने रहे है या वीडियो पसंद है तो लाइक दे उसे कर दीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब बरके नोटिफिशन बेल कोई प्रेस कर लेना चलते है हमारे वीडियो की तरफ तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ जो सिगनल अप है यह आपको एंडरोड में मिल जाएगा और अगर आपके पास कोई भी एंडरोड डिवाइस है उसमें सिगनल अप यूज कर सकते हो अब सबसे पहले जो है मैं आपको एक स्क्रीन शॉट दिखाता हूँ स्क्रीन के उपर यहाँ पर आप देख सकते हो कि लोगों ने पूछा है और अगर आप गूगल पर भी जाते हो तो यह चीज जो है काफी लोग प्राइवेसी को लेकर जो है इन्वर्मेशन मांगते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो है सबसे उपर ही लिखा हुआ है कि सिगनल एप अगर मैं सर्च करूँगा तो आपको एक स्क्रीन शॉट देखने को मिलेगा जो की है यह जैसे ही मैं सिगनल एप के लिए सर्च करता हूँ सबसे पहला कोशन यही आता है कि इस सिगनल ए सेक्यों और कम्निकेशन और सिगनल और एंड टो एंड एंगरेप्टेड विच मेंस ओनली दपीपल इन मैसेज़ेस कैन सी दे कॉंटेंट ऑफ तो अब मैं इसका स्क्रीन शॉट भी ले लेता हूँ और आप देख सकते स्क्रीन के ऊपर भी आपको दिख रहा होगा तो इसक कमपनी है वो इन मैसेज़ेस को नहीं रीड करेगी और नहीं लीक करेगी जिससे की आपकी प्राइवेसी बनी रहेगी और साथी जो है यहां पर एंक्रिप्शन की बात हो रही है मतलब की जो है आपका डेटा सेक्योर रहेगा अब काफी लोग पूछेंगे कि यह चीज सेम वाटसाइप भी लिखता है वाटसाइप मे यह चीज लिखी रहती है लेकिन वाटस अपने निउ प्राइवेसी लौ में यह चीज हटा दी थीवशन ने यह चीज पूला था तो अब न्यू प्राइवेसी पॉशन में आने के बाद से लोगों का विश्वास स्टार्ट हो चुका था और वहाँ पर जो है signal app ने नियू बाजी मार लिए अब signal app को काफी लोग इसलिए पसंद कर रहे हैं क्योंकि signal app जो है ना वह उनी founder का है जिन्होंने WhatsApp को फांड किया थे यहाँ पर WhatsApp जिन्होंने बनाया था उन्होंने WhatsApp सब फेस्बुक को सेल कर दिया था लेकिन अब जो है signal app जो कि इन्हीं ने क्रियेट किया है और यह सेम एप्लिकेशन है जो जैसा कि WhatsApp करता है तो आज के वीडियो में हम जो है अब इसको डाउनलोड करेंगे आपको डाउनलोड कैसे करना है सिंपल फॉर्म मैं बताऊंगा कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है इसमें तो फटा फट से चलते हैं वीडियो में आगे यहां पर आपको सबसे पहले जो है मैं एक स्क्रीन रिकॉर्डर ओन कर लेता हूं ताकि आपको कुछ नहीं करना है आपको सिंपली से जो है यहां पर मैं स्क्रीन रिकॉर्डर को ओन कर लेता और अगर आपको वहां से नहीं मिलता है सर्च करने पर तो आप जो है इसके वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लेंक है उसको जो है क्लिक कीजिएगा तो डिरेक्ली यह पेज ओपन हो जाएगा और यह कोई पेड या स्पॉंसर वीडियो नहीं है क्योंकि इतनी बड़ है अपलोड की गई थी और यहां पर जो है नीचे आप देख सकते हो में 25 2010 मतलों कि 2010 यह अप्लिकेशन है और यहां पर जो है लोगों ने अब इसको पसंद करना स्टार्ट किया है जो कि आप अब देख सकते हो जनवरी 11 2021 तो वीडियो में आगे बने रही है आगे मैं आपक इसको इंस्टॉल कर लिया है अब इसको ओपन कर लेते हैं फटावर्ट से ओपन करने के बाद आपको क्या करना है यहां पर जो है आपको देखने को मिलेगा टेक प्राइवेसी विद यू बी और सल्फ इन एवरी मैसेज कंटिन्यू करते हैं और यहां पर जो है आपको फि भी रहते हैं मतलब जहां जिस भी country से आप इस वीडियो को देख रहे हैं या आप जो है application को open कर रहे हैं तो आपको अपना country code डालना है या country name डालना है नीचे आपको अपना phone number डालना है मैं जो है यहां पर अपना phone और next करता हूं जैसे मैं next करूंगा और यह जो है मेरे को एक OTP send करेगा जो की one time password होता है वो मेरे पास आएगा जिससे कि मैं यहां पर अपना OTP डालूंगा OTP डालने के बाद आपको जो है यहां पर थोड़ा time ले गई है OTP आने में यहां पर जो है मैं जिससे मैं video record कर रहा हूं उसमें OTP आया है तो मैं OTP एक बर लिख लेता हूं तो आप यहां पर डाल दीजिए last name optional है last name आप अपनी मर्जी से डाल सकते हो next कर दो अपना profile auto भी आप वहां से लगा सकते हो एक पिन आपको बनाना पड़ेगा जो कि आप generate कर लीजे जो भी आपको ठीक लगे मैं जो है अब यह पिन डाल देता हूं इसमें तो मैंने पिन डाल है तो create हो जाएगा यह automatic और होने के बाद आपको जो है यहां पर अपना चाहे तो आप mail ID भी add कर सकते हो अगर आपको backup वगेरा चाहिए messages के जैसे कि आप WhatsApp में करते थे same वैसी चीज़े आप यहां पर कर सकते हो आप देख सकते हो लेयाउट बिल्कुल totally जैसा आपका WhatsApp होता ह है वैसे ही आपको देखने को मिलेगा और अब यह आपको डार्क मोड देखने को मिल रहा हुआ क्योंकि मैंने फोन में डार्क मोड अनेबल किया हुआ है तो डार्क मोड देखने को मिल सकता है यहां पर आप नीचे देख सकते हो दो आइकन आपको देखने को मिल रहे होंग जैसे कि आप normal whatsapp पे भी करते थे जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो यह जो है camera का layout open हो चुका है अब यहाँ पर आप देख सकते हो pencil का icon है pencil का icon को अगर मैं click करता हूँ तो आपके context वगेरा आ जाते हैं तो context वगेरा को back कर लेते हैं context वगेरा आपको देखने को मिलेंगे next उपर आप देख सकते हो ऊपर आपको तीन icon देखने को मिल रहे हैं यहाँ पर दो और यहाँ पर एक तो जहां पर लिखा हो है उस पर अगर आप किलिक करोगे तो आपको यहाँ पर appearance वगेरा आप जितने भी जो है modify कर सकते हो अपने जैसे की WhatsApp पर आप करते हैं ले आउट वगेरा उपर आपको त्री डॉट्स देखने हो मिल रहे है उसमें new group mark all read invite friends और settings को option मिल रहा है new group करने पर आप जो है एक new create कर सकते हो अपना group साथ ही यहाँ पर option मिलता है आपको mark all read का अगर अपने एक साथ सारे message को read automatic डाल देना है कि आपने read कर लिया है तो mark all read कर सकते हो invite friends कर सकते हो friend को जो है आपनी हासे link send कर सकते हो ताकि वो join कर सके settings में जाएंगे तो आपको सारे ही option देखने को मिल जाएंगे जैसे कि appearance वगेरा option मिलता है यहाँ पर search का option मिल रहा है ताकि आप अपने contacts वगेरा को search कर सकते हैं तो यही जो है layout है signal app का और अगर आपको download करना है तो आप download कर सकते हैं और बाकी link आपको description में मिल जाएगा वहाँ से आप directly जाके इसको download कर लीजीगा इस वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद आई हो तो लाइक से उससे कर दीजीगा चैनल को subscribe पर नोटिफिशन मेल को प्रेस कर लेना मैं मताब से अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई